प्यारे बच्चों, आज हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं united we stand. United we stand मतलब हमें एकता के साथ रहना चाहिए, एकता में बल होता है। ये चैप्टर है ninth, which is taken from class third, chapter number ninth. इसमें बताया गया है कि आपको एकता के साथ रहना चाहिए, एकता में बल होता है, एकता में बल होता है। आप अगर अलग-अलग रहेंगे तो आपको हानि कोई भी पहुंचा सकता है, लेकिन आप एक साथ रहेंगे तो आपको कोई भी नुकसान किसी तरह से नहीं पहुंचा सकता। इस कहानी की सीख यही है, इस कहानी की शिक्षा यही देने वाली है इस कहानी में। चलिए अभी आप हम चालू करते हैं कहानी को कि कहानी क्या क्या बताया गया है कहानी में। First of all, that's a name of Sohan, that's a farmer, that's a big farmer, which story just I am telling. Sohan was an old farmer. Sohan जो था एन ओल्ड, एक बूढ़ा फार्मर किसान था। सोहन क्या था? एक बूढ़ा किसान था। He had three sons, उनके चार बेटे थे। कितने बेटे थे? चार बेटे थे। ओह sorry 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 he had three sons, उनके तीन बेटे थे। उनके कितने बेटे थे? तीन बेटे थे। They were always fighting with each other. They were, वे हमें क्या करते थे? क्या हमेशा फाइटिंग, लड़ाई किया करते थे, विथ साथ, ईच अदर एक दूसरे के साथ लड़ाई किया करते थे। क्या करते थे? वे तीनों बेटे एक दूसरे के साथ क्या करते थे? लड़ाई किया करते थे। Sohan was very sad. Sohan इससे बहुत दुखी था। सोहन क्या था? बहुत दुखी था कि तीनों बेटे आपस में लड़ते हैं। Because क्योंकि, ऑफ their quarrel, उनके झगड़ों से, उन तीनों बेटों के झगड़ों से सोहन क्या था? बहुत दुखी था। He wanted them to live together with peace and love. बच्चों पीस का मतलब होता है शांति, और शांति या लव का मतलब होता है प्यार। He wanted, वह चाहते थे, देम टू लिव कि वे साथ रहें, टुगेदर मतलब वे एक साथ रहें, विथ पीस शांति के साथ और प्यार के साथ, प्यार और शांति भाईचारा बनाकर तीनों एक साथ रहें, यही सोहन की इच्छा थी, यही सोहन चाहते थे, जो कि एक बूढ़े किसान हैं। ही ऑफेन, बच्चों ऑफेन जो देख रहे हैं आप, ऑफेन का मतलब होता है अक्सर, ऑफेन का मतलब अक्सर या हमेशा। ही ऑफेन, ये हमेशा अक्सर, एडवाइस्ड मतलब सलाह देते थे, देम उन लोगों को, not to fight नहीं लड़ने की, नहीं लड़ने की सलाह दिया करते कि तुम लोग आपस, आपस में मत लड़ो। ये सलाह हमेशा सोहन दिया करता था, दिया करते थे। But the three sons did not follow his advice, लेकिन वो जो तीनों बेटे थे, did not follow his advice, वे लोग इनकी जो एडवाइस है, इनकी जो जो उनकी जो एडवाइस सलाह है जो ये लोग मतलब फॉलो उसका पालन नहीं किया करते थे। बोलता है बूढ़ा बोलता है, बोलने दो, इससे क्या फर्क पड़ता है। आज भी गाँव घर में ये होता है कि कोई समझाएगा तो क्या बोल देगा, बूढ़ा बोलता है वैसे ही। तो यही इन तीनों बेटों का हाल था कि अपने बाप, बूढ़े बाप का बात को नहीं मानता था, नहीं पालन करता था। एट लास्ट बच्चों, एट लास्ट जो आप देख रहे हैं, एट लास्ट का मतलब होता है अंत में। एट लास्ट मतलब अंत में। सोहन थॉट, सोहन ने सोचा, ऑफ अ प्लान, सोहन ने एक उपाय सोचा। प्लान का मतलब बच्चों होता है उपाय। सोहन ने क्या सोचा, एक प्लान सोचा। He called his sons, he called his sons, उसने अपने बेटों को बुलाया। बच्चों कॉल्ड का मतलब, कॉल मतलब होता है बुलाना, या कॉल्ड है बी थ्री, इसलिए इसको बोलते हैं ही कॉल्ड हिज सन्स, उसने अपने बेटों को बुलाया। And ask them to bring some stick. बच्चों आस्क मतलब होता है कहना, देम टू उन लोगों से, ब्रिंग मतलब लाना, सम स्टिक्स कुछ जो है लकड़ियों के गट्ठे को, एक एक लकड़ियों को बुलाने को लिए तीनों बेटों से कहा। Sohan tied the sticks into a bundle. Sohan जो था टाइड मतलब बच्चों टाइड का मतलब होता है बांधना, टाइड का मतलब बांधना। द स्टिक्स उन लकड़ियों को, इनटू अ बंडल एक बंडल में उस उन लकड़ियों को क्या किया, बांधे। Then he give the bundle to his sons. Then तब ही ही गेव दिया उन्होंने, द बंडल उस बंडल को, इस उस गठरे को, टू हिज सन्स अपने बेटों को। ही आस्क्ड उसने कहा, ईच ऑफ सन अपने सभी लड़कों से कहा, to break the bundle of stick alone. उस उस अपने उस बूढ़े सोहन ने कहा अपने सभी बेटों से, टू ब्रेक द बंडल इस गठरे को तोड़ो, ऑफ स्टिक एलोन एक एक एक, एक एक लकड़ियों के बिना इस चारों लकड़ियों को एक साथ तुम तोड़ो। एवरी वन ट्राइड सभी लोगों ने कोशिश किया, सभी बेटों ने कोशिश किया। हिज बेस्ट अपना बहुत ही अंदाज़ा लगाकर बहुत ही तरीका से अपना जितना भी बेस्ट था, अपना जितना भी हुनर था वो सब लगा दिया तोड़ने में। But could not break it लेकिन वो क्या हो गया, तोड़ नहीं सका। इट मतलब उसको, ब्रेक मतलब तोड़ना, नॉट मतलब नहीं, कुड मतलब सकना, बट मतलब लेकिन, बट जो लेकिन जो था कि उस लकड़ी के गठरे को वो लोग तोड़ नहीं सका। देन सोहन, तब सोहन ने क्या किया, अनटाइड द स्टिक्स उन लकड़ियों को खोल दिया। ये जो लकड़ियों के गठरे थे आप देख रहे हैं ना, इन लोग लकड़ियों को सोहन ने खोल दिया, अनटाइड कर दिया। He gave a stick to each of sons, he gave तो उसने दिया, ए स्टिक्स एक एक stick to each of sons अपने सभी लड़कों को एक एक स्टिक्स दिया। एंड आस्क्ड और कहा, देम टू ब्रेक इट इसे तोड़ने को उसने अपने बेटों से कहा, एक एक लकड़ी को देख करके। ठीक है, ये आप देख रहे हैं सोहन है और ये सोहन के चारों बेटे हैं, लेकिन किताब में आपकी किताब में गलती दिया है सही, यहाँ पर थ्री सन्स दिखाया गया है।
I think mistake ही होगा। That's a Sohan, that's an old farmer, and which all, all have the Sohan's, Sohan's sons. That's a bundle of sticks which is break out the four son. ये चार जो बेटे लड़के थे उन लोगों ने ये बक-, बंडल लाया था, इनको तोड़ने के लिए सोहन ने बोला था, बट ये तोड़ नहीं पाया। अब ये एक एक लकड़ी दी है चारों बेटों को और इसे तोड़ने को कहा गया है। देखते हैं तोड़ पाते हैं या नहीं। आगे इसमें दिया गया है, अब देखिए गौर से थोड़ा। Each of them broke the sticks very easily. बच्चों वेरी इजीली का मतलब होता है बहुत ही आसानी से, वेरी इजीली मतलब बहुत ही आसानी से। ईच ऑफ देम सभी ने, ब्रोक द स्टिक्स सभी ने उस लकड़ी को देख रहे हैं आप तोड़ दिया बहुत ही आसानी से। यस माय डियर सन्स, हाँ मेरे, मेरे प्यारे बच्चे, हाँ मैं मेरे प्यारे पुत्रों, सेड सोहन, सोहन ने कहा हाँ मेरे बेटों, if you remain, if you remain, अगर तुम, अगर तुम लोग याद रखोगे, अनटाइड, अगर याद है तुमको, इफ़ यू रिमेन अनटाइड, जब ये लकड़ी नहीं खुला हुआ था, nobody can harm of you, अगर तुम लोग नहीं एक दूसरे से झगड़ोगे, नोबडी कैन, तब तुम्हें कोई भी लोग हार्म यू, तुम्हें कोई भी लोग हानि नहीं पहुंचा सकता है। But if you fight with one another, लेकिन अगर तुम लोग एक दूसरे के साथ लड़ोगे, लेकिन तुम एक दूसरे के साथ लड़ोगे, एनी वन कैन हार्म यू, तब कोई भी तुम्हें क्या कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है। क्या कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है। Sohan Sohan sons followed his advice, तब सोहन के बेटों को क्या हुआ, इनके जो विचार थे उनको उसको सलाह पर विचार हुआ, तब उसने अपने बे-, पिता सोहन का जो एडवाइस था उसको फॉलो किया, पालन किया। दे लिव्ड इन हारमोनी। बच्चों हारमोनी का मतलब होता है यहाँ शांतिपूर्वक, हारमोनी का मतलब शांतिपूर्वक या प्रेम से। दे लिव्ड इन हारमोनी, वे लोग शांतिपूर्वक प्रेम से रहने लगे। And never quarrel after that, उसके बाद कभी नहीं वे लोग झगड़े। क्वारल का मतलब होता है झगड़ना, तभी उसके बाद वे लोग कभी आपस में नहीं झगड़े। Dear students, that's a chapter United We Stand, class third, ninth chapter, which is taken from class ninth. That's the meaning of quarrel together and you and untied. That's untied. Advice to follow harmony. बच्चों क्वारल आप जो देख रहे हैं यहाँ पर, क्वारल का मतलब है डिस्प्यूट, डिस्प्यूट का मतलब लड़ाई या झगड़ा। यहाँ आपको दिखाया गया फॉलो। बच्चों फॉलो का मतलब तो गो अलोंग, अंडरस्टैंड, समझना या समझ गए, इसको आपको दिखाया गया फॉलो।
अगला together, in union, collectively. Together का मतलब होता है इन यूनियन कॉलेक्टिवली, मतलब एक समूह में एक साथ। एडवाइस का मतलब होता है बच्चों सजेशन, जिसे हम सलाह कहते हैं, किसी चीज़ की प्रक्रिया राय कहते हैं, उसे सजेशन कहते हैं। यूनाइटेड बच्चों आप देख रहे हैं, यूनाइटेड का मतलब ज्वाइंट टुगेदर, मतलब एक साथ, इकट्ठे। यूनाइटेड का मतलब एक साथ या इकट्ठे। यहाँ बच्चों लास्ट में हारमोनी, हारमोनी को हम पीस बोलते हैं, जबकि पीस का मतलब आप लोग जानते हैं शांति होता है, तो ये शांति बना के रखना इसको मतलब बोलते हैं। तो हारमोनी, हारमोनी का मतलब शांतिपूर्वक या प्रेम से। That's some vocab in this chapter which is taken from United the We Stand. Dear students, that chapter is end, and if you like this video then like this, like this video and hit the bell icon. Then I upload this video. When this, when I upload this video, then notify you and you saw my video clearly, and as soon as I upload the video you can see and watch the video. Please subscribe my channel. Thank you. Jai Hind. Till then, bye.